Hello friends, welcome back to my channel. मैं हूं आपकी फ्रेंड वर्षा। आज की इस वीडियो में यहाँ पर हम बात करेंगे बीएड एंट्रेंस एग्जाम के 2021 के reasoning के क्वेश्चंस की। स्टार्ट करते हैं। वीडियो आपको पसंद आए तो लाइक कीजिए, फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए और किसी भी तरह की कोई भी क्वेरी हो तो ज़रूर बताइएगा। देखिए यहाँ पर हमें ये कुछ वर्ड्स दे रखे हैं, जैसे U H C D N, जिसको हम बनाया गया है वीडियो में। फिर दिया गया है O K Z H X D Q. बताइए इसको हम किस वर्ड में बनाएंगे या फॉर्मुलेट करेंगे, बताइए। जल्दी करिए, बहुत सिंपल है। देखिए यू से वी आएगा, U V H I C D D E N O. ऐसे ही ओ का क्या हो जाएगा, पी के एल, के का हो जाएगा एल, फिर हो जाएगा जेड का ए, फिर हो जाएगा एक्स का वाई, डी का बाद ई, क्यू के बाद आर। तो ये हो जाएगा play E R, P L A Y E R. Option C आपका राइट आंसर है। क्लियर है? नेक्स्ट आइए, select the word related word from the given alternatives. अब आपको यहाँ पर एक वर्ड दिए गए हैं, उस जैसे यहाँ पर है रेसिस्टेंस, जिसके लिए दिया गया है ओम। करंट के लिए क्या होगा बताइए। रेसिस्टेंस की यूनिट दी गई है ओम, उस तरह से करंट की स्पेलिंग क्या होगी, करंट किस में बताया जाता है, हमारा डिफाइन किया जाता है। सिंपल है ये भी, आप इजीली बता सकते हैं, ये एम्पियर में डिफाइन किया जाता है। ठीक है, नेक्स्ट आइए, select the related number from the given alternatives. यहाँ पे 64 है, उसका 8 है, 289 क्या होगा। अब देखिए बताइए 8 से 64 का क्या बन रहा है पेयर। क्यूब देख सकते हो। देखिए 8 का इस, यहाँ पर हम स्क्वायर करेंगे तो 64 होगा, तो हमें देखना है 289 किसका स्क्वायर है, या फिर ऐसे भी कर सकते हैं 64 को हम अंडर रूट में लिख सकते हैं। जब इसको सॉल्व करेंगे तो 8 आएगा। सेम उसी तरह से 289 को हम अंडर रूट में करेंगे और जब इसको सॉल्व करेंगे तो क्या आएगा बताइए। 27 बहुत ज़्यादा हो जाएगा। 17 19 में से देखिए 26 भी बहुत ज़्यादा है। 17 19 में से चेक करिए, मैंने आपको हिंट दे दिया, आप 17 19 में से आप चेक करिए।
देखिए आप ऐसे भी देख सकते हैं, अगर हम नौ ये नाइनटीन का स्क्वायर करते हैं तो लास्ट में वन आना चाहिए, इक्यासी होता है, ठीक है। नौ का नौ से मल्टीप्लाई करेंगे इक्यासी तो ये कट गया, लेकिन सात का सात से मल्टीप्लाई करेंगे यानी कि सत्रह का सत्रह से, तो लास्ट में आएगा नाइन जो कि हो जाएगा टू एट्टी नाइन, इसलिए ऑप्शन है यहाँ पे हमारा राइट आंसर है, ठीक है। अब जी इंग्लिश में क्वेश्चन है, मैं हिंदी में आपको समझाऊंगी, परेशान मत होइए। देखिए एक सीरीज यहाँ पे दी हुई है जिसमें एक टर्म मिसिंग है, वो आपको कंप्लीट करनी है, ठीक है। लेफ्टिनेंट, उसका है कैप्टन, लेफ्टिनेंट कर्नल, बताइए। लेफ्टिनेंट, उसके बाद कैप्टन आता है, कैप्टन के बाद क्या आएगा? मेजर, मेजर के बाद आएगा लेफ्टिनेंट कर्नल। ऑप्शन बी यहाँ पे राइट आंसर है, ठीक है, क्लियर है। नेक्स्ट अब आपको यहाँ पे अरेंज करना है एक सीक्वेंस में जो आपको डिक्शनरी दी हुई है। डिक्शनरी के अकॉर्डिंग यहाँ पर इन स्पेलिंग्स को अरेंज करिए सीक्वेंस में। देखिए जे सब में आ रहा है, वो सब में आ रहा है, ठीक है। फिर सी तीन में आ रहा है, यानी कि फोर्थ वाला जो आई है वो सबसे, जो वन है हमारा जोक वो सबसे लास्ट जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर आपका ऑप्शन कौन कौन से कट गए, ऑप्शन ए कट गया, ऑप्शन सी कट गया। अब देखिए जॉकी, जॉक्यूलर, जॉकुंड, तो यहाँ पर हमारा इसमें के है तो सबसे पहले आएगा सेकंड, ठीक है, जॉकी सेकंड आएगा। उसके बाद आएगा हमारा, दोनों में यू है तो हम फोर्थ नंबर पे जाएंगे, एल है उसमें एन है, तो फिर क्या आ जाएगा जॉक्यूलर, यानी कि थर्ड, फिर आएगा फोर्थ, फिर आएगा हमारा वन टू थ्री फोर वन। देखिए टू थ्री फोर वन किस में, ऑप्शन बी में, ठीक है। नेक्स्ट आइए, अब यहाँ पर आपको एक सीरीज दी हुई है जिसमें एक टर्म मिसिंग है, आपको बताना है क्या, स्टार्टिंग का बताना है आपको, बाद में दे रखा है L M N R S T Y Z A. देखिए सीधे ही सीधे पता चल रहा है एल एम एन साथ में आते हैं, एन अब ओ पी क्यू को इन्होंने छोड़ दिया है, फिर लिख दिया आर एस टी, फिर यू वी डब्ल्यू को छोड़ दिया है, फिर लिख दिया है U V W X Y Z A, यानी कि पहले तीन को छोड़ा है फिर चार को छोड़ा है, यानी यहाँ पर इसमें इन्होंने कितना छोड़ा होगा, दो को। वो दो कौन कौन से होंगे बताइए जल्दी।
जल्दी आंसर करिए, क्या हो जाएगा? ई एफ और जी, ऑप्शन डी हो जाएगा। इसको दूसरी तरह से भी कर सकते हैं। देखिए एक और ट्रिक है इसके करने की। आप ऐसे देखिए, ई एफ जी साइड बिल्कुल सही आया है। जी से एल कैसे आया? फिफ्थ नंबर पे, G H I J K L fifth number पे आया। अब एन से आर हमारा किस नंबर पे आया? L N O P Q R, ठीक है, फोर्थ हो गया। अब टी देखिए, T U V W X Y, ये हमारा फिफ्थ नंबर पे है, ठीक है, ऑप्शन डी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट आइए, अब आपको एक सीरीज दी है, इसमें भी एक टर्म मिसिंग है, आपको बताना है। टी यू फिर क्वेश्चन मार्क है, एन ओ और फिर एक्स वाई बताइए। यू से ओ हमारा टेन नंबर पर है। अब टी से करिए, टी से टेन नंबर पे क्या आएगा? T U V W X Y Z A B C D, यानी कि डी आएगा पहला, डी, ठीक है। अब यहाँ पर यू से देखिए, यू से टेन नंबर पर क्या आएगा? U V W X Y Z A B C D E, D और ई इसका आंसर होगा, ठीक है। तो ऑप्शन क्या हो जाएगा? फोर हो जाएगा, यानी कि फोर्थ नंबर पे देखना है आपको। टी से आपको देखना है पहले इस पर, फिर यू से टेन नंबर पे देखना है, फिर डी जो हमने डी और ई निकाला है, डी से टेन नंबर पर आएगा हमारा एन, ई से टेन नंबर पर आएगा हमारा ओ, एन से टेन नंबर पर आएगा हमारा एक्स और ओ से टेन नंबर पर आएगा वाई। इस तरह से सीरीज है ये, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, एक सीरीज है जिसमें एक टर्म मिसिंग है, जैसे कि तेरह बारह अड़तालीस। आपको अड़तालीस के बाद क्या आएगा ये बताना है। तीन से बारह कैसा आया निकालिए।
देखिए तीन से आप फोर को मल्टीप्लाई करेंगे बारह आएगा, बारह से फोर को मल्टीप्लाई करेंगे अड़तालीस आएगा, और अड़तालीस से फोर को मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आ जाएगा वन नाइन टू, यानी कि सब में आपको मल्टीप्लाई फोर करना है। ऑप्शन सी राइट आंसर है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। देखिए अब क्वेश्चन इतना बड़ा आपको पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, मैं आपको डायरेक्ट बता देती हूँ। आपको स्टेटमेंट पढ़ना है, स्टेटमेंट के साथ ही कंक्लूजन दे रखे हैं, वो देखने हैं उससे कितने मैच हो रहे हैं। ठीक है, जैसे कि सम कैमल्स आर शिप्स, कुछ कैमल्स जो हैं वो शिप हैं, कोई भी शिप बोट नहीं है। ठीक है, तो आप कंक्लूजन ऐसे निकाल सकते हैं, सम शिप्स आर कैमल, तो ये तो बिल्कुल सही है। ठीक है, some camels are not boat, लेकिन यहाँ पर तो हमें कैमल्स और बोट का तो कोई भी कनेक्शन नहीं दे रखा है, तो हम ये नहीं बता सकते, तो हमारे लिए तो सिर्फ कंक्लूजन वन फॉलो रहेगा। बताइए क्या होगा आंसर? ओनली ए करेक्ट होगा, क्योंकि जब तक हमें कैमल और बोट के बारे में कोई भी इंडिकेशन ना दिया हो हम उस क्वेश्चन को नहीं मानेंगे। ठीक है, तो यहाँ पर ये नहीं माना जाएगा, ये हमारा बिल्कुल सही है। नेक्स्ट आइए, P Q R S T are sitting together, P Q R S T साथ बैठे हैं, टी उसमें वन एक्सट्रीम एंड पर है, यानी कि पी साइड में बैठा है सबसे कोने में। अब वो किस कोने पर है, लेफ्ट साइड राइट साइड ये हमें पता नहीं है। पी जो है नेबर है टी का, और थर्ड नंबर पर है लेफ्ट साइड में क्यू के, फोर्थ साइड में टी के राइट में कौन है, आपको ये बताना है। करिए सॉल्व, क्या होगा इसका आंसर, जल्दी से सॉल्व करिए। देखिए एक सीरीज बना लीजिए, इस पे चार बनाइए, एक दो तीन चार, क्योंकि चार लोग हैं। ठीक है, चार नहीं सॉरी पांच हैं। ठीक है, पांच। अब इसमें लिखा हुआ है टी जो है एक्सट्रीम एंड पर बैठा हुआ, तो हमें नहीं पता, तो टी यहाँ भी बैठ सकता है, टी यहाँ भी बैठ सकता है। ठीक है, अब इसमें दे रखा है पी नेबर है टी का, अब पी नेबर है तो पी यहाँ भी हो सकता है, पी यहाँ भी हो सकता है, नेबर तो किसी भी साइड हो सकता है। आगे दे रखा है कि T and is third of to the left of Q, Q के लेफ्ट में थर्ड है। अब क्यू का जो लेफ्ट है तो, तो यानी कि क्यू के लेफ्ट में टी थर्ड होगा, पी, तो अगर यहाँ पे पी होगा तो क्यू का लेफ्ट कैसे होगा, तो पी यहाँ नहीं है, पी यहीं पर है, और थर्ड है एक दो तीन, तो टी भी यहाँ नहीं है, क्यू यहाँ पर है, क्योंकि क्यू के लेफ्ट में पी आ रहा है। ठीक है, तो ये हो गया इसका, तो यानी अब सब क्लियर हो गया, टी यहाँ पर है, पी यहाँ पर है, क्यू यहाँ पर है। अब वहाँ बचे हमारे पास दो। अब इसमें दे रखा है who is the fourth to the right of T, T के राइट में फोर्थ कौन है, तो ये तो हमें बिल्कुल भी क्लियर नहीं है आर और एस की सिचुएशन, तो आर यहाँ भी हो सकता है, एस भी हो सकता है, यहाँ आर भी हो सकता है, यहाँ एस भी हो सकता है। तो इसके फोर्थ में आर एस कोई भी हो सकता है, तो इसलिए यहाँ पर जो इसका क्वेश्चन होगा, ठीक है, फोर्थ में बोला है ना, टी के फोर्थ में वन टू एंड थ्री, इसके फोर्थ में तो क्यू बैठा है, इसका आंसर हो गया ऑप्शन सी। ठीक है, क्यू बैठा है टी के फोर्थ में राइट साइड पर। नेक्स्ट देखिए, in the following question which one set of letters are, Hindi में बता रही हूँ एक मिनट। देखिए यहाँ पर सीक्वेंस, यहाँ पर एक वर्ड दे रखा है आपको पूरा, उसको आपको बताना है कौन सा अक्षर कहाँ प्लेस किया जाएगा एक लेटर में। ठीक है, पी क्यू आर क्या होगा बताइए, यहाँ पर पी क्यू आर इनके बीच में कौन सा हम बिठा सकते हैं बताइए। देखिए यहाँ पे क्यू के बाद आर दे रखा है, आप ऐसे समझिए यहाँ क्यू के बाद आर है तो यानी कि यहाँ आर है तो यहाँ पर पहले आ जाएगा क्यू। मैं इस वर्ड पर लिख रही हूँ ये क्यू है, ठीक है। अब आर है, आर के बाद एक और आर है तो यहाँ पर क्या आ जाएगा आर, ठीक है। अब एस है, ठीक है, एस तो यहाँ पर कहीं भी नहीं दे रखा, तो क्यू आर पहले देख लीजिए क्यू आर कहाँ पर है। ये कट गया हमारा, ये कट गया, अब बचा हमारा बी और जे, तो Q R P P Q R P S ऐसे देख सकते हैं। तो आर के बाद यहाँ पर एस आ रहा है इसलिए ये हो जाएगा P S, option B right answer है। आप बता दीजिएगा ये क्वेश्चन आपको नहीं समझ में आएगा तो हम दोबारा डिस्कस कर लेंगे, वैसे बहुत सिंपल है, ठीक है। एक बार फिर से समझा देती हूँ इसी को, एक मिनट देखिए ऐसे समझिए, यहाँ पर हमारा आर दे रखा है, ठीक है, ये हमारा आर है, आर से पहले क्या दे रखा है क्यू, तो यहाँ भी आर से पहले क्यू आएगा, ठीक है। अब ये क्या बन गई सीरीज पी क्यू आर। अब यहाँ पर आर है तो उसके बाद एक और स्पेस है तो यहाँ पर आर के बाद आर दे रखा है तो फिर से आर आ गया। अब एस के बाद क्या आएगा, अब यहाँ पर आर के दो आर के बाद एस आया है तो लास्ट में भी एस ही रहेगा, ठीक है। तो देखिए एक हमारे पास बी बचा है ऑप्शन, एक डी, वो बी और सी बचा है ऑप्शन, तो लास्ट में एस तो इसमें नहीं है, एस इसमें है, तो अपने आप ही आ जाएगा, इसलिए ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा। क्लियर है। नेक्स्ट देखिए, इफ के मीन्स माइनस, के का मतलब होता है माइनस, एल का मतलब होता है डिवाइड, एम का मतलब होता है प्लस, डी का मतलब होता है मल्टीप्लाई। तो आपको इनको सॉल्व करना है, सीरीज में बना देती हूँ, सॉल्व आपको करना है, मैं डायरेक्ट आपको आंसर बता दूंगी, ठीक है। जैसे कि 117, एल है यानी कि डिवाइड 3, के मतलब माइनस फाइव, एम मतलब प्लस ट्वेल्व, डी मल्टीप्लाई यानी एट। अब बताइए इसको सॉल्व कैसे करोगे आप? बोर्ड मास से करना, इजीली निकल कर आ जाएगा। 12 से मल्टीप्लाई करो आप 8 का, कितना निकल कर आ जाएगा 96। 12 से मल्टीप्लाई किया ना, ये हो गया आपका 96, 117, ठीक है। डिवाइड किया 3, ठीक है, माइनस फाइव प्लस, तो इसको आप डिवाइड करोगे 117 से 3 को डिवाइड करो, उसके बाद माइनस फाइव प्लस छियानवे, ठीक है, तो ये कितना निकल कर आ जाएगा 135, 135 में फिर माइनस करो 5, तो ये आपका निकल कर आ जाएगा 130। ऑप्शन सी यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, हिंदी में बताती हूँ। Kajal left home for a hospital, Kajal left home for a hospital, she travel 5 kilometre, ठीक है। काजल घर से निकली हॉस्पिटल के लिए, 5 किलोमीटर चली ईस्ट में, फिर उसने टर्न किया साउथ ईस्ट में, फिर दोबारा ट्रेवल किया 10 किलोमीटर, उसके बाद उसने टर्न किया नॉर्थ ईस्ट की तरफ और 10 किलोमीटर चली। Finally she reached the hospital, in which direction is hospital with respect to her house. आपको बताना है किस डायरेक्शन में उसका हॉस्पिटल है उसके घर की तरफ, घर से, ठीक है। बताइए, बहुत ही सिंपल है क्वेश्चन, मैंने आपको बता दिया है। अगर आप कहेंगे तो मैं जल्दी से इसे सॉल्व भी करा दूंगी। देखिए यहाँ पे शॉर्ट में बता देती हूँ, ये नॉर्थ है, ये साउथ है, ये वेस्ट है, ये ईस्ट है, और ये नॉर्थ वेस्ट कहलाता है, ये नॉर्थ ईस्ट कहलाता है, ये ईस्ट साउथ कहलाता है, ये वेस्ट साउथ कहलाता है, साउथ वेस्ट, ठीक है, ये साउथ ईस्ट कहलाता है।
देखिए सॉल्व करते हैं, ठीक है, आप लोग बाद में कर लीजिएगा प्रैक्टिस। देखिए होम उसका यहाँ पर है, पहले चली पाँच किलोमीटर, किस डायरेक्शन में चली, ईस्ट में, तो ईस्ट में फाइव किलोमीटर हो गया। टर्न किया साउथ ईस्ट की तरफ, यानी कि इस तरफ साउथ ईस्ट में दस किलोमीटर, ठीक है। उसके बाद फिर से वो नॉर्थ ईस्ट चली, नॉर्थ ईस्ट चली दस किलोमीटर, ठीक है। अब वो यहाँ पर है तो किस डायरेक्शन में है, तो ये किस डायरेक्शन में है, ये मैंने आपको बताया था ये ईस्ट है, तो अब वो अपने घर से ईस्ट के डायरेक्शन में, ऑप्शन डी राइट आंसर है, सिंपल है। नेक्स्ट देखिए, choose the odd number pair from the given responses. Odd number देखना है, उन्नीस, एक, इक्कीस, तेरह। अगर आपको prime numbers, composite numbers, squares, cubes आते हैं तो आप इजीली बता सकते हैं। देखिए यहाँ पर हमारा जो इक्कीस है ये हमारा क्या है, प्राइम नंबर है, वो सॉरी कंपोजिट नंबर है। बाकी सब हमारे क्या है, प्राइम नंबर्स में आते हैं। इक्कीस हमारा प्राइम नंबर नहीं है, कंपोजिट नंबर है, ठीक है, इसलिए ऑप्शन सी राइट आंसर होगा क्योंकि ये ऑड है। अब बताइए यहाँ पर इसका प्रिंट सही नहीं है, मैं कोशिश करूँगी इसका सही प्रिंट सही करने की, ठीक है। तो आज इतने ही कर लेते हैं आज के क्वेश्चंस, क्योंकि जब तक प्रिंट सही नहीं होंगे आपको समझ नहीं आएंगे तो कराना बेकार है। तो I hope आपको सारे क्वेश्चंस क्लियर हुए होंगे। किसी भी तरह का डाउट हो तो प्लीज़ ज़रूर बताइएगा। तो नेक्स्ट वीडियो में आपसे मिलते हैं, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।